हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका अपने YouTube channel pregnancy tips India पर। ये तो आप सभी जानते होंगे कि pregnancy में आयरन की बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस होती है और अगर आपको इस टाइम आयरन की कमी हो जाती है तो आपको कई प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है। इसके लिए डॉक्टर भी आपको आयरन की गोलियां देते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ कि ऐसे कौन-कौन से लक्षण होते हैं जिन्हें देखकर आप आसानी से पता लगा सकती हैं कि आपकी बॉडी में आयरन की कमी हो रही है। तो आप मेरा ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें, वीडियो को कहीं से भी स्किप ना करें। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, because our channel is your ultimate friend during pregnancy. Friend, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि pregnancy के टाइम आयरन इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता क्यों है। आयरन हमारी बॉडी में haemoglobin को बढ़ाता है और ये रेड सेल्स ये रेड सेल्स में पाया जाता है, जिससे कि आसानी से ऑक्सीजन का प्रवाह होता रहे और इसी की मदद से बच्चे तक ऑक्सीजन भी पहुंचता है, ताकि आपके बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। दूसरा, जब आपकी डिलीवरी होती है तो उस टाइम आपको ब्लड की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, इसलिए आपको आयरन की कोई भी गोली मिस नहीं करनी चाहिए, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है। अब समझ लेते हैं कि ऐसे कौन से लक्षण होंगे जिनसे आप पहचान लेंगे कि आपकी बॉडी में आयरन की कमी हो रही है। तो फ्रेंड, अगर किसी भी प्रेग्नेंट लेडीज़ को बहुत ज़्यादा चक्कर आते हैं, वो बहुत जल्दी बेहोश हो जाती है, साथ ही साथ अगर आपको ज़रा सा काम करने में ही थकावट होने लगती है, तो ये एक इंडिकेशन है कि उसकी बॉडी में आयरन की कमी हो रही है। आयरन की कमी की वजह से आपकी सांस भी बार बार फूलने लगती है, आपका चेहरा पीला पड़ने लगता है, बहुत ज़्यादा वीकनेस होने लगती है, तब भी आप समझ सकते हैं कि आपकी बॉडी में आयरन की कमी हो रही है। आयरन की कमी की वजह से कई बार आपको ठंड लगने लगती है, एनीमिया जैसी बीमारी भी हो सकती है जो कि आपको और आपके बेबी को हार्म पहुंचा सकती है। इसलिए आप pregnancy के टाइम अपनी बॉडी में आयरन का खास ख्याल रखें, टाइम टू टाइम आयरन की गोलियां लें और आयरन की कमी को पूरा करने के लिए आप चुकंदर ले सकते हैं, अनार ले सकते हैं। इसके बाद भी आपको अगर कोई प्रॉब्लम है तो डॉक्टर से कंसल्ट करें, वो आपकी कंडीशन के हिसाब से आपको प्रिस्क्राइब कर देंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको मेरी अपकमिंग वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। अगर आपके पास कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपके सभी कमेंट्स का रिप्लाई कर सकूं। मिलते हैं अब आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए।